लच्छे लच्छेदार भाषण देते हैं कि जाट समाज के इतिहास को ये नहीं किया, लिखा नहीं गया, उसको याद नहीं किया जाता। कहा सबने, किया किसी ने नहीं। आज मैं कह सकता हूं कि दुनिया के 150 देशों में इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट का नेटवर्क है। जाट समाज और 36 को हमारे बरादरी किसी भी बेटे को और किसी नौजवान बेटी को जरूरत महसूस होती है और पलसानिया, कलवानिया और इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट को याद किया जाता है तो रात के 24 घंटे कभी भी उठ के खड़े होकर के मेरे बहन बेटियों और भाइयों को मदद पहुंचाने का काम करते हैं।
इसमें कोई शक नहीं, कई बार संस्थाएं ऐसा काम कर देती हैं, ऐसा बेहतरीन काम करती हैं, सरकारें नहीं कर पाती हैं। लेकिन पलसानिया जी, दिक्कत ये है कि जाट समाज कई सरकारों उसने बनाई, कई सरकारों को गिराया, सरकार बनाने में बिगाड़ने में समाज का बहुत बड़ा योगदान, उनको वायदे भी किए जाते हैं। लेकिन आपने इतने बड़े सफ़र को तय किया है, तो आपको कभी ये आभास हुआ कि जो सरकारें बनती हैं, जिस वक्त बनना होता है उस वक्त तो वायदे बहुत बड़े होते हैं, लेकिन उसके बाद में समाज की कभी अनदेखी हुई है? हालांकि आपके समाज से काफ़ी सारे मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने काम किया, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन समाज बहुत बड़ा है, काम बहुत बड़े हैं, उसके अनुरूप उनकी कदर होती है नहीं होती है?
इसलिए हमने संकल्प लिया है कि पूरी तमाम दुनिया के जाट समाज को इसे सामाजिक रूप से एकजुट करेंगे, सामाजिक रूप से ताकत देंगे। और जब जाट सामाजिक रूप से एकजुट होता है, सामाजिक रूप से ताकतवर होता है, तो वो राजनीतिक रूप से भी जाट समाज को फायदा मिलता है।
मुझे बताते हुए खुशी है आपके दर्शकों को, Ekmat Post के दर्शकों को, ये कि हर शहर के अंदर जाट समाज के लोग हैं, पूरी दुनिया के अंदर है, तो उनको पहचान कराने का काम हमारा इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट का वो भी किया। समाज की जो टैगलाइन चल पड़ी कि जाट संगठित नहीं हो सकता, इस टैगलाइन को ख़त्म करेंगे और समाज से आह्वान करेंगे कि अब एक दूसरे की टांग खींचने की बजाय समाज को आगे बढ़ाने के लिए अपने भाइयों का कंधे से कंधा मिलाते हुए साथ दो। ये कार्यक्रम Punchkula चंडीगढ़ के अंदर होगा। इसमें तमाम राजनीतिक दलों के लोग, चाहे भूपेंद्र सिंह Hooda जी हो, चाहे Chautala ओम प्रकाश चौटाला साहब हो, चाहे चौधरी बीरेंद्र सिंह जी हो, चाहे और जितने भी लीडर्स, जितने भी लीडर्स जो हैं हमारे समाज के, इनेलो, JJP, BJP, RLD, INLD, RLP, सब पार्टियों के नेतृत्व को हम खुला निमंत्रण देंगे। षड्यंत्र हुए कि जाटों को किस तरीके से बदनाम किया जाए।
कुल मिला के नजरें सभी की 19 तारीख के कार्यक्रम पे है, Punchkula में कार्यक्रम होगा, बहुत बड़ा आगाज होने की वहां से संभावना। नमस्कार, Ekmat Post में आपका स्वागत है, मैं हूं सर्वेश कुकरा। जाटों का इस्तेमाल अब से पहले या तो वोट के लिए होता था या फिर अपनी नेतागिरी चमकाने के लिए। फ़र्ज़ कीजिए कि कोई जाट समुदाय का व्यक्ति दुनिया के दूसरे कोने पे है, मसलन अमेरिका में है, इंग्लैंड में है, उसको कोई दिक्कत होती है तो क्या वो नेता काम आते थे, आएंगे, ऐसा सोचना मुमकिन नहीं था, लेकिन आज के दिन वो मुमकिन है। मेरे साथ दो ऐसे युवा हैं, युवा इसलिए मैं कहूँगा कि जो इनकी एज है वो थर्टीज़ में एज है। इन्होंने एक ऐसा कारनामा कर दिया, ऐसा काम कर दिया, ऐसा ऐसी नायब मिसाल पेश की है पूरे जाट समाज के सामने। दरअसल मेरे साथ इस वक्त मैं आपको बताऊं, रामावतार पलसानिया हैं, मेरे साथ पी एस कलवानिया हैं, और जो Haryana का काम देखते हैं वो नवीन नैन हैं, वो ये Haryana का देखते हैं, और पलसानिया जी और कलवानिया दोनों Rajasthan से आते हैं, जयपुर से हैं, नागौर से है। जाट अंतर्राष्ट्रीय संसद, ये नाम शायद आपने ज़रूर सुना होगा। इसके काम भी थोड़े बहुत हो सकता है आपने सुने होंगे, लेकिन आज मैं इसकी विस्तार से चर्चा करूंगा, विस्तार से बताऊंगा कि ये संस्था करती क्या है। जैसे मैंने बताया कि दुनिया के किसी भी कोने में अगर जाट समुदाय के किसी व्यक्ति को ज़रूरत है, किसी भी तरह की ज़रूरत है, वो दिक्कत में है, तो एक फ़ोन कॉल की देर है, उस तक मदद पहुंचेगी, हर हाल में पहुंचेगी, किसी तरह की मदद भी चाहिए वो पहुंचेगी। लेकिन इसके अलावा और भी चीज़ें हैं। Rajasthan में भी चुनाव होगा, Haryana में भी चुनाव होगा, लेकिन इतनी बड़ी कौम, इतनी बड़ी समाज, इतना बड़ा समाज, उसकी, उसको दरकिनार करके जो सरकारें बनती हैं, जो उनको वायदा करके सरकारें बनती हैं, तो सरकार बनने के बाद में क्या उस समाज की अनदेखी करना वो छोड़ देते हैं या फिर उसकी पूछ होती है, ये भी एक बड़ा सवाल है। लेकिन मेन मुद्दा ये है कि 19 मार्च को Haryana के Punchkula में अंतर्राष्ट्रीय जाट संसद का आयोजन किया जा रहा है। एक सेमिनार हो रहा है, बहुत बड़ा अधिवेशन हो रहा है, इसमें दुनिया भर से जाट समुदाय के, जाट समाज के लोग इकट्ठा होंगे। क्या क्या सीन रहेगा, सबसे पहले मैं परिचय करा दूं। मेरे साथ जैसे मैंने बताया कि राम अवतार पलसानिया है। पलसानिया जी, जाट अंतर्राष्ट्रीय संसद बहुत बड़ा नाम, काम भी बहुत बड़े, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो 19 तारीख को जो आपका फंक्शन हो रहा है, जिसमें दुनिया भर से मुझे बताया गया कि लोग आ रहे हैं, खास करके जाट समुदाय के आ रहे हैं, उस पर ही बात करूंगा। लेकिन सबसे पहले ये कि ये बहुत बड़ा कदम होता है, बहुत बड़ा बीड़ा होता है जो लोग आप उठा रहे हैं। दुनिया में किसी भी कोने में जाट समुदाय का कोई व्यक्ति है, फ़ोन करे, कॉल करे, अकेला ऐसा महसूस नहीं करेगा। ये ख्याल कैसे आया?
देखिए, हम जब Rajasthan के दूर दराज के ग्रामीण अंचल से हायर एजुकेशन के लिए Rajasthan विश्वविद्यालय में आए, तब हम भी एक सोच और विजन लेकर के आए थे कि हमारे कौम के महापुरुषों की तरह हम भी 36 कौम और बिरादरियों का नेतृत्व करेंगे, देश दुनिया में सामाजिक ताने बाने को मजबूत करने का काम करेंगे। और उस प्रयास को लेकर के हम यूनिवर्सिटी में गए और हमने एक पीड़ा को महसूस किया कि जब सामाजिक जीवन से हम समाज के बीच में जाने लगे कि हमारे कौम के इतिहास को अभी उस रूप में याद नहीं किया जाता जिस रूप में याद किया जाना चाहिए था, उस रूप में लिखा नहीं गया जिस रूप में लिखा जाना चाहिए था।
बिल्कुल सही बात है। जो जाट समुदाय का, जैसे मैंने बताया कि समाज का योगदान है, बड़े बड़े योद्धा आपके समाज से निकले हैं, हालांकि हर समाज से निकले हैं, लेकिन हर कौम को अपने समाज को याद रखना ही चाहिए, उनके गौरवपूर्ण इतिहास को सजो के रखना चाहिए। ये जो ख्याल आपके आया, इसको ख्याल भी आ सकता है किसी के मन में, लेकिन उसको अंजाम तक पहुंचाना ये बड़ा एक किस्सा होता है।
देखिए, तो उसी सोच को लेकर के हमने 2007-8 में इसकी शुरुआत करी और लगातार 3-4 सालों तक हमने Rajasthan प्रदेश के प्रत्येक यूनिवर्सिटी जिला हेडक्वार्टर पे हम गए, लगातार कौम के महापुरुषों की जयंती और पुण्यतिथि मनाने की शुरुआत करी। हमने जितने भी जाट समाज का इतिहास को उसको जब पढ़ा तो मैं ये महसूस हुआ कि जाट समाज ने 36 कौम और बिरादरियों के लिए काम किया, जाट समाज ने इस सामाजिक ताने बाने को मजबूत करने का प्रयास किया और इस रूप में प्रयास किया कि चाहे चौधरी सर छोटू राम जी हो, महाराजा सूरजमल हो, महाराजा रणजीत सिंह हो, शहीद आजम भगत सिंह हो, जिसने 23 साल की उम्र में हंसते हंसते फांसी के फंदे को चूम लिया, इस देश की आज़ादी के लिए अपनी कितनी कुर्बानी इस समाज ने देश, समाज और दुनिया के लिए दी, उन सारी चीज़ों को पढ़ते हुए समझते हुए हमने शुरुआत करी। 2010 में इस प्लेटफॉर्म का हमने निर्माण किया, इसका रजिस्ट्रेशन करवाया और फिर उससे शुरुआत करते करते हमने जब मास मीडिया की एजुकेशन जब हम ले रहे थे, तब हमारे दिल में विचार आया कि इस इतिहास को अब डिजिटल करने की ज़रूरत है। बहुत से लोग आपने सभाओं में जाते जाट समाज की रैलियों में लच्छे लच्छेदार भाषण देते हैं कि जाट समाज के इतिहास को ये नहीं किया, लिखा नहीं गया, उसको याद नहीं किया जाता। कहा सबने, किया किसी ने नहीं, लेकिन आपके बेटे और भाइयों ने उस संकल्प को पूरा करने के लिए बीड़ा उठाया। 2017 में 25 दिसंबर 2017 को महाराजा सूरजमल की बड़े स्तर पर Rajasthan प्रदेश में हमने बलिदान दिवस मनाया। और जब बलिदान दिवस मनाया तो Rajasthan के प्रत्येक जिला हेडक्वार्टर से समाज के बिरादरी के लोगों को आमंत्रित किया और उस दिन घोषणा करी हमने कि महाराजा सूरजमल के गौरवशाली अतीत को सम्मान देने के लिए छत्तीस कौम और बिरादरी को एहसास करवाने लिए कि जाट समाज के महापुरुषों ने इस सामाजिक ताने बाने को मजबूत करने के लिए काम किया। और उसने घोषणा करी कि महाराजा सूरजमल के इतिहास पर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म का निर्माण करेंगे। और 13 मई 2018 को वो शुभ दिन आया कि हिंदुस्तान के प्रत्येक जिला हेडक्वार्टर से बिरादरी और समाज के लोगों को बुलाया, उस डॉक्यूमेंट्री फिल्म का विमोचन किया। और मुझे बताते हुए खुशी है कि जिस डॉक्यूमेंट्री का फिल्म इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट ने निर्माण किया, जब विज्ञान भवन में उसका विमोचन हुआ, सार्वजनिक प्रसारण जब किया, सोशल मीडिया पर जब उस डाला, हिंदुस्तान की नहीं एशिया महाद्वीप की सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली डॉक्यूमेंट्रियों में उस डॉक्यूमेंट्री ने अपना नाम दर्ज कराया। और वो जाट समाज ने नहीं, छत्तीस कौम के लोगों ने देखा तो हमें गर्व और घमंड हुआ कि मेरे कौम के महापुरुषों ने छत्तीस कौम का सामाजिक दाने ताने बाने को मजबूत किया। तो इस लगातार इस प्रयास को किया हमने, लगातार समाज और लोगों के बीच में रहते हैं।
ये भी कहा जाता है कि आपकी संस्था हिंदुस्तान की सबसे बड़ी संस्था है जिसके डेढ़ सौ से ज़्यादा देशों में विंग हैं या फिर आप कहीं के सदस्य हैं और वहाँ से काम होता है।
देखिए, हमने 1 मार्च 2020 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में किया प्रोग्राम, इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट का जब अधिवेशन हुआ, हमने पूरी दुनिया को आमंत्रित किया। उस दिन मात्र हमारे 5-10 कंट्री के लोगों के नंबर थे। हमने बीड़ा रखा, हमने संकल्प लिया और हमने एक टारगेट रखा कि 55 देशों के लोगों को बुलाएंगे। हमने लगातार लोगों से संपर्क अभियान बढ़ाया और आपको खुशी होगी कि जब शाम की संध्या को 1 मार्च को 2020 को कार्यक्रम संपन्न हुआ, दुनिया के बासठ देशों के लोगों ने आकर के उपस्थिति दर्ज कराई और उनको इतना अच्छा लगा और उन्होंने हमारे से वचन लिया कि हम हिंदुस्तान नहीं, हिंदुस्तान से बाहर जितने भी कंट्री में हमारे लोग रहते हैं उनको इस प्लेटफॉर्म से जोड़ेंगे और एक ऐसा सौहार्दपूर्ण वातावरण तैयार करेंगे कि हिंदुस्तान से बाहर दुनिया के कोने-कोने में समाज के लोगों को निकाल करके इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट की सदस्य देंगे, इस नेटवर्क से जोड़ेंगे। और जब 12 जून 2022 को Rajasthan प्रदेश की राजधानी जयपुर में जब जाट संसद का अधिवेशन हुआ, दुनिया के 130 देशों के लोगों ने आकर के उस प्रोग्राम में उपस्थिति दर्ज कराई। छत्तीस कौम के लोगों को यह नाज और घमंड हुआ कि जाट समाज के कौम पूरी दुनिया के कोने-कोने में रहते हैं। जाट समाज के लोग छत्तीस कौम और बरादरियों का नेतृत्व करते हुए पूरी ग्लोब के ऊपर छाए हुए हैं। ये हमने एहसास करवाने का प्रयास किया। और जब 12 जून का 2022 का जयपुर का कार्यक्रम हुआ, उसके बाद में तो पूरी दुनिया के लोगों के पास हमारे फोन संपर्क ईमेल आई कि भाई साहब हमें भी जिन जिन कंट्रियों के हम लोग नाम तक नहीं जानते थे, कभी सुना नहीं, उन लोगों ने कहा कि हम यहाँ 500 की संख्या में, हज़ार की संख्या में, दो दो ढाई हज़ार की संख्या में हम लोग रहते हैं। आज मैं कह सकता हूँ कि दुनिया के 150 देशों में इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट का नेटवर्क है। जाट समाज और 36 को हमारे बरादरी किसी भी बेटे को और किसी नौजवान बेटी को जरूरत महसूस होती है और पलसानिया और कलवानिया और इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट को याद किया जाता है, तो रात के 24 घंटे कभी भी उठ के खड़े होकर के मेरे बहन बेटियों और भाइयों को मदद पहुंचाने का काम करते हैं। और आप लोगों ने देखा होगा जब जब दिल्ली का कार्यक्रम हुआ तो हमारे पास एक फ़ोन Rohtak से आया कि पलसानिया जी मेरी 22 साल की नौजवान बेटी है, वो रशिया में रहती है, अमेरिका में रहती है, ऑस्ट्रेलिया में रहती है, कोरोना की महामारी आ चुकी है, हॉस्टल कॉलेज बंद हो गए, पीजी की बंद हो गई है, उसको कॉलेजों से बाहर निकाल दिया, उसके पास एटीएम में से पैसे निकालने के लिए एटीएम बंद हो गए। उस दौर में आपके बेटे भाइयों ने इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट उन बहन और बेटियों की मदद करी। कभी हमारे पास Sonipat, पानीपत, कुरुक्षेत्र, करनाल से, कभी मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ से फोन आया, कभी जोधपुर, नागौर, जोधपुर से फोन आया कि पलसानिया जी मेरा बेटा मेरी बेटी वहाँ है। और उस दौर में वो कोई बाप बेटी फोन पे रो रहे हैं, लेकिन उन लोगों ने हमसे कहा कि पलसानिया जी हमें पता चला है कि आपके कार्यक्रम में दुनिया के बासठ देशों के लोग हैं, हो सकता है किसी देश में मेरी बेटी जहाँ रहती है वहाँ से भी कोई व्यक्ति आए, मेरी बेटी मेरे बेटे को मदद मिल जाए। और इस संसद ने इस प्लेटफॉर्म में हर समाज के बेटी की मदद पहुंचाई। इससे बड़ा हम कोई मानते नहीं कि समाज में कोई काम हो सकता है।
इसमें इसमें कोई शक नहीं, कई बार संस्थाएं ऐसा काम कर देती हैं, ऐसा बेहतरीन काम करती हैं, सरकारें नहीं कर पाती हैं। लेकिन पलसानिया जी दिक्कत ये है कि जाट समाज कई सरकार उसने बनाई, कई सरकारों को गिराया, सरकार बनाने में बिगाड़ने में समाज का बहुत बड़ा योगदान, उनको वायदे भी किए जाते हैं, लेकिन आपने इतने बड़े सफ़र को तय किया है तो आपको कभी ये आभास हुआ कि जो सरकारें बनती हैं, जिस वक्त बनना होता है उस वक्त तो वायदे बहुत बड़े होते हैं, लेकिन उसके बाद में समाज की कभी अनदेखी हुई है? हालांकि आपके समाज से काफ़ी सारे मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने काम किया, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन समाज बहुत बड़ा है, काम बहुत बड़े हैं, उसके अनुरूप उनकी कदर होती है नहीं होती है?
देखिए, हमारे समाज ने 36 कौम का नेतृत्व किया, पूरी दुनिया को नेतृत्व दिया। चौधरी चरण सिंह ने गांव देहात से निकल करके देश के प्रधानमंत्री को कुर्सी को सुशोभित किया। ताऊ देवीलाल देश के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहे, चौधरी बलराम जाखड़ लगातार 10 साल तक लोकसभा के अध्यक्ष रहे। तमाम राजनीतिक प्लेटफॉर्मों पर, सामाजिक प्लेटफॉर्म में जाट समाज ने अपना हमेशा अपनी नेतृत्व क्षमता को साबित किया। लेकिन पिछले 10-12 साल से हमें व्यक्तिगत रूप से, समाज के रूप में भी जब हम देखते हैं तो बड़ी संकट में गुजर रहा है, बड़ी परिस्थिति से गुजरा। और राजनीतिक रूप से हमने, हमारे कौम के महापुरुषों ने कभी नहीं सोचा था कि आज़ादी के 75 साल होते होते 2023 आते आते राजनीतिक रूप से और सामाजिक रूप से जाट समाज इस गिरावट की ओर चला जाएगा। और आज मुझे तो बड़ी व्यक्तिगत रूप से पीड़ा होती है, जहां देश की दशा और दिशा तय होती है, मेरे जैसे नौजवान युवाओं का जिस देश की कैबिनेट में बैठ करके भविष्य का निर्माण करने की चर्चाएं होती हो, उस कैबिनेट में सामाजिक रिश्ते को, सामाजिक ताने बाने को मजबूत करने की बात हो, उस देश की कैबिनेट में एक भी जाट समाज का बच्चा नहीं है। इससे बड़ी दुख और कोई जाट समाज के लिए हो नहीं सकता। इसलिए हमने संकल्प लिया है कि पूरी तमाम दुनिया के जाट समाज को इसे सामाजिक रूप से एकजुट करेंगे, सामाजिक रूप से ताकत देंगे। और जब जाट सामाजिक रूप से एकजुट होता है, सामाजिक रूप से ताकतवर होता है, तो वो राजनीतिक रूप से भी जाट समाज को फायदा मिलता है। और हम तो प्रयास करेंगे, चाहे Rajasthan, Haryana, पंजाब, उत्तराखंड, जम्मू और चाहे पूरे देश की बात हो, राजनीतिक रूप से भी जाट समाज हो। और जहाँ आप लोगों ने देखा होगा कि 10 से 15 साल पहले चाहे देश की कैबिनेट हो, चाहे प्रदेश की सरकार हो, देश की कैबिनेट हो, पाँच पाँच दस दस कैबिनेट मंत्री जाट समाज के हुआ करते। प्रदेश की सरकारों में तो हर दूसरा व्यक्ति हमारी कौम का हुआ करता था। लेकिन आज किसी कारणवश या किसी भी परिस्थितियों वश हमारे समाज को नज़रअंदाज नज़रअंदाज करके ये सरकारें चलाई जा रही है। ये लंबे वक्त तक ये चीज़ें नहीं चल सकती। इस समाज की हक और अधिकार देने पड़ेंगे, उसके मान सम्मान और स्वाभिमान की चर्चा करने पड़ेंगी।
बिल्कुल यही बात सर छोटू राम ने भी कही थी कि उन्होंने समाज के लोगों को कहा था कि वो पढ़ना लिखना सीख लें, नहीं तो उनका दुरुपयोग होगा, फ़ायदा लोग उठाएंगे। और यही बात आप कह रहे हैं। तो ये समाज जो है ये संगठित जब होगा तो राजनीतिक तौर पर भी ऐसा लक्ष्य रखा गया है कि इनको संगठित करें, समझदार बनाएं।
देखिए, आप लोगों ने देखा कि बहुत से लोग कहते हैं कि जाट समाज के राजनेता एक मंच पर नहीं आते, चाहे आप दिल्ली का कार्यक्रम, जयपुर का या बेंगलोर का कार्यक्रम है, आप देख रहे हैं कि जो लोग अलग अलग पार्टियों में काम करते हैं, अलग अलग विचारधाराओं में काम करते हैं, उसके बावजूद भी मैं
यही सवाल मेरा था अगला कि आपके जो अधिवेशन होने वाला है उसमें क्या तमाम पार्टियों के लोग होंगे?
उसके बावजूद भी आप लोगों ने चाहे एक मार्च का कार्यक्रम था, तमाम राजनीतिक पार्टियां सपा, बसपा, कांग्रेस, BJP, आरएलडी, आईएनएलडी, मैं तो यहाँ तक कर सकती हूँ तृणमूल कांग्रेस में भी किसी को पता नहीं मेरे समाज के लोगों को कि एक मार्च का जब कार्यक्रम था वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी की पार्टी है तृणमूल कांग्रेस, उसी में भी Haryana की इस पावन पवित्र भूमि में जन्मा हुआ बेटा सुल्तान सिंह जी वहाँ से विधायक बने और हावड़ा हावड़ा कॉरिडोर ब्रिज के चेयरमैन थे, वो एक मार्च के कार्यक्रम में आए। तो आप सोच सकते हो कि इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट तो लगातार प्रयास किया है कि सारी तमाम राजनीतिक पार्टियों को एक मंच पर ला करके एक साथ सौहार्दपूर्ण वातावरण का निर्माण करें कि इस पूरे देश और दुनिया में फिर से हमारे नेतृत्व को सलाम किया जाए। और जो वर्षों से जाट समाज बड़े भाई की भूमिका निभाते आया हुआ है, उस बड़े भाई की भूमिका में छोटे भाइयों को सारी छत्तीस कौम को साथ लेकर के फिर से एक ऐसे नायाब गुलदस्ते का निर्माण करेगा कि पूरी दुनिया को अनाज होगा जाट समाज के नेतृत्व पे। और हमने तो जो विचार, जो क्रांति, जो आगाज 2010 से Rajasthan प्रदेश की भूमि से किया, आज हिंदुस्तान ही पूरी दुनिया के हर जाट के घर में इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट के पहुंच चुका है। और हम दावे के साथ कह सकते हैं कि आने वाले वक्तों में इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट पूरी दुनिया के लिए छत्तीस को हमारे बरादरियों के लिए ऐसे नायाब काम करके चले, काम करने का प्रयास करेंगे कि सभी लोगों को इस पर नाज होगा और घमंड होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, बहुत बड़ा काम है। पीएस कलवानिया भी इसमें साथ हैं। जो अधिवेशन आपका होगा Punchkula में जो रखा गया है 19 तारीख को, 19 मार्च को इसी महीने, कितनी उम्मीद है कि ये अधिवेशन एक बहुत बड़ा संदेश देके जाएगा, ना सिर्फ देश के लिए दुनिया के लिए भी?
देखिए, जब भी कोई कार्यक्रम हुआ तो उसने एक विचार और एक दशा और दिशा तय की है। तो इस कार्यक्रम के अंदर भी बहुत बड़ा संदेश इस पूरी दुनिया के अंदर जाएगा। और इस वर्तमान परिदृश्य में एक टैगलाइन चल पड़ी कि जाट संगठित नहीं हो सकता, एकजुट नहीं हो सकता ये कौम, लेकिन प्रयास करने वालों की कमी है। अगर प्रयास किया, विज्ञान भवन में किया तो सक्सेस हुआ, पूरी दुनिया ने देखा, जयपुर में पूरी दुनिया ने देखा, बेंगलोर में देखा। और बेंगलोर का कार्यक्रम तो ऐसा था कि जब हमने कार्यक्रम शुरू किया तो बहुत से नेताओं से समाज,
कोई शक नहीं, देश की नज़रें थी, क्योंकि साउथ में कार्यक्रम करना वो भी जाट समाज के द्वारा, इससे पहले धारणा ये थी कि नॉर्थ इंडिया में जाट ज़्यादा है, वहाँ पे स्वामित्व ज़्यादा रहता है, तो साउथ में शायद नहीं हो, लेकिन वो कामयाब रहा आपका।
देखिए कामयाबी के लिए जब हमने फ़ोन किया लोगों को तो उन्होंने कहा कि इस बार आप ध्यान से काम करना, क्योंकि आपने इस बार तैरने के लिए समुद्र में नहीं रेगिस्तान में छलांग लगाई, वहाँ जाट कहाँ मिलेंगे। हमने कहा कि दुनिया के ग्लोब के नक्शे पे छाए हुए, बशर्ते उन्हें एक प्लेटफॉर्म पर लाके दिखाया जाए कि जाट कहाँ।
आप ये कह सकते हो कि जाट दुनिया के हर कोने में होता है।
देखिए बेंगलोर का कार्यक्रम था, बेंगलोर के कार्यक्रम के अंदर बेंगलोर शहर शहर अकेले शहर में पांच जाट समाज के भवन बने हुए हैं, दस से ज़्यादा संस्थाएं काम करती है। चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद, तिरुपति, तेलंगाना, हर जिले के अंदर, हर स्टेट के अंदर, हर गली के अंदर जाट समाज के लोग हैं, वहाँ अपना व्यापार करते हैं। उनको एक आवाज़ देने के लिए, एक ताकत दिखाने के लिए कि हमारी दुनिया साउथ इंडिया में भी हमारी ताकत है, इसीलिए वो कार्यक्रम किया। और मुझे बताते हुए खुशी है आपके दर्शकों को, Ekmat पोस्ट के दर्शकों को, कि जितने लोग टाउन हॉल के अंदर थे, जो बेंगलोर का सबसे खूबसूरत ऑडिटोरियम है टाउन हॉल, उसके अंदर जितने लोग अंदर थे उससे कई ज़्यादा लोग बाहर थे। और हमने एक टैगलाइन दी थी कि एक दिन समाज के नाम आप और अपनी ताकत दिखाओ। और दूसरे दिन जब अखबार में खबरें छपी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ के अखबारों में, कि जो नॉर्थ इंडिया की बहादुर कौम है वो साउथ इंडिया में भी है। पाँच हज़ार जाट परिवार अकेले बेंगलोर में रहते हैं, दस हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार की संख्या चेन्नई, हैदराबाद में भी है। हर जगह पे कहने का मतलब ये कि हर शहर के अंदर जाट समाज के लोग हैं, पूरी दुनिया के अंदर है। तो उनको पहचान कराने का काम हमारा इंटरनेशनल जाट पार्लियामेंट का वो भी किया। इसके साथ साथ में युवा पीढ़ी इतिहास की तरफ ध्यान दे, क्योंकि इतिहास हमें अच्छे कार्य करने की ताकत देता है, एक प्रेरणा देता है, जोश और जुनून पैदा करता है हमारे अंदर। तो इतिहास के अंदर महाराजा सूरजमल को किया, उसकी हिस्ट्री को लेके गए डॉक्यूमेंट्री के माध्यम से। अब चौधरी छोटूराम जी की डॉक्यूमेंट्री का काम करेंगे। इसके बाद राजा महेंद्र प्रताप, राजा नाहर सिंह, सेठ छाजूराम लांबा जी, अनगिनत महापुरुष हैं हमारी कौम के। राजा नाहर सिंह ने चांदनी चौक के ऊपर अपनी शहादत दे दी, लेकिन आज उनकी सम्मान अधूरा, उनका चबूतरा केवल चार बाई चार फीट का पड़ा है। तो क्या उनका स्मारक नहीं बनना चाहिए?
बिल्कुल, ये यादगार चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी बात, आपने छाजूराम सेठ छाजूराम की बात की, तो मैं बता दूं लोगों को, हालांकि छाजूराम जाट कम्युनिटी से थे, लेकिन फिर भी उनके आगे सेठ लगाया जाता था। इसकी भी वजह थी, कलकत्ता में उनका बिजनेस था, Haryana से वो थे, लेकिन जब भी कोई दान के लिए वहाँ जाता था तो उनका एक शायद एक ही बात कहने होती थी कि आप सब जगह से ले आए, जितना आप लेके आएंगे उतना मेरे से ले लें। तो ये चीज़ें लोगों तक जाती है, लेकिन डिजिटलाइज की बात कर रहे हैं तो बहुत बड़ा काम है, बहुत पैसे की जरूरत भी पड़ती है। अगला सवाल मेरा ये था, फंड्स सर बहुत बड़ा चाहिए, क्योंकि आपकी जो संस्था है अंतर्राष्ट्रीय जाट संसद, ये कोई छोटी संस्था नहीं है, दुनिया में काम करती है, डेढ़ सौ देशों में काम करती है। फंड्स इजीली मिल जाता है या दिक्कत आती है?
देखिए, हमने अभी इस फिलहाल धन संग्रहण का कार्यक्रम नहीं रख रखा। पलसानिया जी की मैं हो गया, ऐसे हमारा चार पांच लोगों का एक टीम नेटवर्क है, उसके आधार पर हम ये कार्यक्रम करते हैं। इसमें हम कोई पर्ची काटना या इस तरीके का कोई हमारा सिस्टम नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत सी जगह बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, कई बार नहीं चाहते हुए बदनामी का भी आरोप लगना, इसलिए हमने ये तय कर रखा है कि जितना अपने से संभव होगा एक प्रयास करेंगे, और जब समाज को जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तो समाज से भी करेंगे, क्यों नहीं करेंगे।
क्योंकि कई सालों से संस्था काम कर रही है, तो कितने फीसदी आपको लगता है कि समाज संगठित भी हुआ है, जागरूक भी हुआ है, संस्था से जुड़ा भी है और उसको अपनों उसको अपने अधिकारों के बारे में जानकारी हुई है?
मैं तो हंड्रेड परसेंट कहूँगा, क्योंकि जब भी हमने कोई कार्यक्रम किया तो उम्मीद से ज़्यादा लोगों ने सहयोग किया, उम्मीद से ज़्यादा लोगों ने वॉलंटियर के रूप में भूमिका निभाई, उम्मीद से ज़्यादा मेहमान उस कार्यक्रम में आके कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई, और समाज के अंतिम पंक्ति में बैठा व्यक्ति ने भी चाहे सोशल मीडिया के माध्यम से समर्थन दिया हो या सामूहिक रूप से वहाँ आके समर्थन दिया हो, हर जगह पे बढ़ चढ़ के भाग लिया है। और आगामी दिनों के अंदर मैं तो आप लोगों को एक और बात बताना चाहूँगा, अभी तो हमारा नेटवर्क है कि यहाँ है, इसके बाद हम अलग अलग जहाँ जहाँ जाट नहीं है, हम अमेरिका में भी कार्यक्रम करने की प्लान बनाएंगे, अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया में भी कार्यक्रम जाट पार्लियामेंट के करेंगे, और वहाँ से भी हमारे समाज की ताकत पूरी दुनिया को दिखाएंगे कि जाट केवल हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया के ग्लोब के नक्शे पर छाया हुआ है। इसी मिशन की शुरुआत हमने की और बहुत से लोगों के सुझाव आए। जब दिल्ली में कार्यक्रम किया तो उन्होंने कहा अगला कार्यक्रम दिल्ली में ना करके आपको दूसरी जगह करना है, तो हमने हमारा होम स्टेट है Rajasthan, वहाँ कार्यक्रम करके सब लोगों को वहाँ बुला के एक मेहमानबाजी के रूप में दिखाया कि Rajasthan की धरती भी ऐसी धरती है जहाँ पे सब मेहमानों का स्वागत किया जाता है। इसके बाद बेंगलोर के अंदर किया, जब बेंगलोर का कार्यक्रम था, जयपुर का कार्यक्रम था, तब यहीं Haryana प्रदेश के लोगों ने सुझाव दिया था, जो प्रतिनिधि थे उन्होंने, कि यह कार्यक्रम चंडीगढ़ में होना चाहिए। और चंडीगढ़ का यह कार्यक्रम इसलिए इसके अंदर Haryana, पंजाब, जम्मू कश्मीर, Rajasthan, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, यहाँ तो उत्साह और उमंग है ही है, इसके साथ साथ में लंदन से भी हमारे समाज के लोग इस कार्यक्रम में आएंगे, आप लोग आना देखना। ऑस्ट्रेलिया से भी उस कार्यक्रम के अंदर लोग हैं और बहुत से लोग तो इंडिया आ चुके हैं, अमेरिका से भी लोग आ गए। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये कार्यक्रम तो हमने राष्ट्रीय लेवल का रखा था, लेकिन इसमें भी इंटरनेशनल प्रतिनिधि डेलीगेशन में भाग ले रहे हैं। ये कार्यक्रम भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर का होगा और देश और दुनिया के अंदर समाज की जो टैगलाइन चल पड़ी कि जाट संगठित नहीं हो सकता, इस टैगलाइन को ख़त्म करेंगे और समाज से आह्वान करेंगे कि अब एक दूसरे की टांग खींचने की बजाय समाज को आगे बढ़ाने के लिए अपने भाइयों का कंधे से कंधा मिलाते हुए साथ दो और कदम ताल समय के साथ करते हुए टांग खिंचाई की नहीं, हाथ खींचने का काम करो आगे बढ़ाने के लिए। इसी थीम के साथ हमेशा कार्यक्रम किया, सौ परसेंट सक्सेस कार्यक्रम होगा। और जिस तरीके से लोगों के अंदर उत्साह है, Haryana तो इस बार मेज़बान की भूमिका में है, मुझे तो लगता है कि एक दिन पहले ही बड़ी भारी तादाद के अंदर लोग वहाँ पे आ जाएंगे। ये कार्यक्रम सुबह नौ बजे से शुरू होगा, जलपान की व्यवस्था रहेगी नौ से साढ़े नौ बजे तक, और उसके बाद में इस कार्यक्रम के अंदर हमेशा हमारे समाज के लोग बढ़ चढ़ के भाग लेंगे और शांतिपूर्ण तरीके से हमारी कौम की दशा और दिशा पर चिंतन और मनन करते हुए उस कार्यक्रम के अंदर भाग लेंगे। 10 बजे राइट टाइम कार्यक्रम शुरू होगा। पास की भी आवश्यकता नहीं, जो व्यक्ति जो Jat की विचारधारा में आस्था रखता है वो प्रत्येक व्यक्ति इस कार्यक्रम में आमंत्रित है। इसके साथ साथ में जाटों ने आर्य समाज को अपनाया। मेरा कहने का मतलब ये है कि Jat ने हमेशा फॉलोअर्स की भूमिका निभाई है। जो भी देश में नई क्रांति और बदलाव आया उसका गवाह Jat समाज बना। जब महर्षि दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की तो सबसे ज़्यादा वो आर्य समाज के कोई कौम फॉलोअर्स बनी, Jat कौम के लोग बने। जब सिख संप्रदाय की स्थापना हुई तो उसके सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स कोई बने, Jat समाज के लोग बने। जब पर्यावरण को बचाने के लिए गुरु जम्भेश्वर ने जब विश्नोई पंथ और संप्रदाय की स्थापना की, Jat समाज के लोग उसके फॉलोअर्स बने। आंजना और विश्नोई पटेल समुदाय के लोग वो भी हमारे लोग हैं, तो हमारे फॉलोअर्स हैं, हमारी भाईचारे की एक शाखा निकल के वो गए। तो हमारा इस प्रयास वापस ये रहेगा कि जाटों की जितनी भी जड़ें हैं उन सब जड़ों को फिर से जोड़ के और फिर से एक बरगद का पेड़ और वट वृक्ष जो जाटों का है उसको विशाल बनाया जाए, बड़ा बनाया जाए। और जो एक दूसरे की टांग खींचते खींचते आज देश की राजनीतिक हालात में भी हमारी कमजोरी पैदा हो गई, उसको फिर से ख़त्म किया जाए। और जो दौर हमारे पुरखे हमें बताते हैं, हमारी उम्र तो तीस के आसपास है, जो हमारे पुरखे हमें बताते हैं चौधरी छोटू राम के इतिहास के बारे में, ताऊ देवीलाल चौधरी चरण सिंह के बारे में, बाबा टिकैत के बारे में, वो दौर फिर से इस युवा पीढ़ी को दिखाने का काम करेंगे। नया नेतृत्व जब समाज में बदलाव आएगा, नई लीडरशिप जब समाज के अंदर आएगी तो नशा मुक्त समाज होना चाहिए, सामाजिक कुरीतियाँ खत्म होनी चाहिए और भविष्य के अंदर हमारे समाज के सामने किस किस चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, उन चुनौतियों को किस तरीके से हम पार पाएँ, इस तरीके का एक ब्लूप्रिंट तैयार करने का हमारा अधिवेशन रहेगा। इसके साथ साथ में हमारा इतिहास पर फोकस रहता है, कला, शिक्षा, साहित्य, संस्कृति पर हमारा फोकस रहता है, क्योंकि जब व्यक्ति संस्कृति को भूल जाएगा तो ख़त्म हो जाए। एक कहावत है, अगर किसी कौम को कमज़ोर करना और ख़त्म करना है तो उसके इतिहास को छिपा दो और राजनीतिक ताकत को कमज़ोर कर दो, कौम अपने आप ख़त्म हो जाएगी। तो आज हमारे समाज सामाजिक रूप से बिखराव की तरफ है और नेतृत्व क्षमता वेंटिलेटर पर सांसें ले रही है। फिर से चौधरी छोटूराम ताऊ देवीलाल के नेतृत्व की जरूरत है, इसलिए यह कार्यक्रम Punchkula चंडीगढ़ के अंदर होगा। इसमें तमाम राजनीतिक दलों के लोग, चाहे भूपेंद्र सिंह Hooda जी हो, चाहे चौटाला ओम प्रकाश चौटाला साहब हो, चाहे चौधरी बीरेंद्र सिंह जी हो, चाहे और जितने भी लीडर्स जितने भी लीडर्स जो हैं हमारे समाज के, इनेलो, JJP, BJP, RLD, INLD, RLP, सब पार्टियों के नेतृत्व को हम खुला निमंत्रण देंगे। जो भी व्यक्ति आए वो अपनी राजनीतिक विचारधारा और खुद की पार्टी का प्रचार कर, नहीं कर, करे और अपने समाज को किस तरीके से आगे बढ़ाएं, इस विचारधारा और इस थीम पे कार्यक्रम रहेगा।
गैर राजनीतिक रूप से आयोजन रहेगा और हमारे समाज के साथ में जो पिछले 10-12 साल से जो षड्यंत्र हुए कि जाटों को किस तरीके से बदनाम किया जाए, क्योंकि जाट का भाईचारा पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। इस देश को आज़ाद कराने के अंदर जाट की कोई भूमिका को कम नहीं मान सकता। देश की बॉर्डर पर शहादत देने के अंदर सबसे ज़्यादा जाट कौम की भागीदारी रहती है। खेल के मैदान के अंदर हो, हमेशा हमारे समाज के लोगों ने बढ़ चढ़ के भाग लिया है। देश और दुनिया के अंदर पूरे देश के झंडे को बुलंद किया है। तो मेरा यही निवेदन है कि हमारा समाज है, संगठित समाज है, एकजुट समाज था, इसमें बिखराव आ गया, फिर से उसको सजा के एक गुलदस्ते के रूप में फिर से नई ताकत देंगे और नए सवेरे के रूप में, नए उदय के रूप में हमारा जाट समाज फिर से भाईचारे की बुनियाद को तय करेगा।
कुल मिला के कुल मिला के मिशन की शुरुआत हो चुकी है, जाट संगठित होगा और जो लोग कहते थे कि संगठित नहीं है वो बानगी भी देख लेंगे। मेरे साथ नवीन नैन भी हैं, Haryana से ताल्लुक रखते हैं, Haryana का ये देख रहे हैं परिवार। इस बार मेज़बानी तो आपके जिम्मे Haryana में कार्यक्रम हो रहा है, कार्यक्रम बहुत बड़ा है, मेज़बानी का जिम्मा आपके पास में है, तैयारियां कैसी हैं?
Haryana की जिम्मेवारी है। मैं आपको मीडिया के माध्यम से बताना चाहूँगा, अब की बार जो हमने ये प्रोग्राम किया था इसका नाम था राष्ट्रीय जाट अधिवेशन। परंतु इस प्रोग्राम की रूपरेखा देख करके और समाज को संगठित होने के देखकर हमारे पास दूसरे देशों से भी हमारे भाई हैं जो लंदन में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, कनाडा में रहते हैं, अमेरिका में रहते हैं, उनके भी फ़ोन आए, हम भी इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं। परंतु हमने सभी भाइयों को ये कहा, आप खुले मन से आप आओ, हम अब की बार Haryana की जिम्मेवारी मेज़बान की भूमिका में रहेगी, क्योंकि अब की बार जितने भी प्रोग्राम पहले हुए थे उन प्रोग्रामों में सभी ने Haryana ने मेहमान की भूमिका की थी। परंतु अब की बार जो प्रोग्राम Punchkula में होना जा रहा है वो प्रोग्राम इतना अच्छा भव्य प्रोग्राम करके दिखाएंगे। उसमें सवेरे नौ बजे से पाँच बजे तक का यह प्रोग्राम रहेगा। वहाँ पर पानी की, खाने की व्यवस्था सब बहुत अच्छे तरीके से हमने कर रखी है। चाहे जो भी आदमी ज, ज, जितनी भी दूर से आएगा, हमने रहने की व्यवस्था भी पूरी अच्छी तरीके से कर रखी है। हमने वॉलंटियर के टूर पर भी हमने जितने भी हमारे युवा साथी सबकी हमने ड्यूटियाँ बहुत अच्छे तरीके से लगाई हुई है। मैं तो आपके मीडिया के माध्यम से एक ही गुजारिश करना चाहूँगा, पूरे भारत में और भारत के साथ जहाँ जहाँ भी अभी भी हमारे जाट समाज जहाँ रह रहे हैं, सभी आप खुले मन से यहाँ पर प्रोग्राम में आए और प्रोग्राम को सफल बनाए और समाज को संगठित होने के लिए यहाँ पर हमारे महापुरुषों के गौरवशाली इतिहास के लिए चिंतन और मनन करने का ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। मैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से बताना चाहूँगा, इस अंतर्राष्ट्रीय जाट संसद से 150 देशों के लोग हमारे से इस में जुड़े हुए हैं और हमारा कोई भी साथी अगर कहीं भी किसी भी प्रांत में अगर कोई सच्ची नीयत से अगर किसी को ज़रूरत पड़ती है तो हम खुले मन से उनकी मदद भी करते हैं। मैं बताना चाहूँगा, पूरे भारत में किसी भी स्टेट में अगर कोई भी साथी किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो हम उनको फुल अपने सच्ची नीयत से उनकी पूरी मदद भी करने का काम करते हैं।
शुक्रिया बात करने के लिए। कुल मिला के नज़रें सभी की 19 तारीख के कार्यक्रम पे है, Punchkula में कार्यक्रम होगा, बहुत बड़ा आगाज होने की वहाँ से संभावना, वहाँ का भी आपको लाइव देखने को मिलेगा। कनेक्ट रहिए और देखते रहिए Ekmat Post.